हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आखिर हमारा प्ले स्टोर काम नहीं कर रहा है या फिर वो पेंडिंग बता रहा है जब भी हम कोई एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हैं या फिर ओपन ही नहीं हो पा रहा है। ठीक है, तो ऐसे में हम अपने प्ले स्टोर को किस तरीके से इस प्रॉब्लम से दूर कर सकते हैं, तो चलिए जान लेते हैं। क्योंकि मेरा भी फोन में जो प्ले स्टोर है वो काम नहीं कर रहा था, ठीक है, और कहने का मतलब है वो ओपन नहीं हो रहा था, यानी कि ओपन में कर रहा था वो दोबारा ही वहां पर चला जाता था। ठीक है, इसी के साथ में पेंडिंग बता रहा था क्योंकि मैंने अपने फोन को यहाँ पर रीसेट किया था। अब ऐसे में आपने रीसेट किया है या फिर आपका प्ले स्टोर काम नहीं कर रहा है, तो इसका मैं आपको बहुत ही एक जबरदस्त तरीका बताने वाला हूं और आपका जो प्ले स्टोर है वो अच्छी तरीके से वर्क करने लगेगा। तो वो क्या है तो चलिए जान लेते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और आपने अभी तक वीडियोस को लाइक नहीं किया तो वीडियोस को लाइक कर दें। तो मैं यहाँ पर प्ले स्टोर को सिंपली प्रेस करूंगा, तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। इसके दो तरीके मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूं। ठीक है, सबसे पहला तरीका है कि आपको अपने फोन की सेटिंग्स में जाना है। ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि हम यहाँ पर कोई ऐप को इस वजह से डाउनलोड नहीं कर पाते हैं कि हमारे जो फोन की स्टोरेज है वो फुल होती है। आखिर आपके फोन में जो स्पेस है वो खाली है कि नहीं है। कई बार ऐसा होता है हमारे फोन में जो स्टोरेज होती है वो खाली नहीं होती है। ठीक है, और उसके बाद में हम एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं तब नहीं हो पाता है। ठीक है, तो सबसे पहला तरीका है कि आपको अपने फोन की सेटिंग्स में जाना है। मैं यहाँ पर अपने फोन की सेटिंग्स में जाता हूँ और मैं यहाँ पर देखता हूँ ऐप मैनेजमेंट। ठीक है, जैसे कि ये है, इस वाली सेटिंग्स में जाना है और आपको ऐप लिस्ट पर सिंपली क्लिक करना है। सारे ऐप्स हैं आपके फोन के यहाँ पर दिख जाएंगे। ठीक है, अब प्ले स्टोर को आपको इसमें देखना है, जैसे कि ये है प्ले स्टोर, मैं इस पर सिंपली क्लिक करता हूं और हम यहाँ पर स्टोरेज पर सिंपली क्लिक करते हैं। उसके बाद में क्लियर स्टोरेज, इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे, ओके पे ओके कर देंगे। उसके बाद में बैक करेंगे और फिर बैक करेंगे, फिर बैक कर देंगे। ठीक है, यहाँ से कट कर देंगे। कट करने के बाद हम यहाँ पर प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और प्ले स्टोर है वो आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। बस आपके फोन में इंटरनेट होना चाहिए। ठीक है, आपके फोन में इंटरनेट होना चाहिए और आपका प्ले स्टोर है वो यहाँ पर वर्क करने लगेगा। दूसरा तरीका है, आपको यहाँ पर प्रेस करना है, ऐप इन्फो पर जाना है। ऐप इन्फो पर जाने के बाद आपको स्टोरेज पे जाना है, क्लियर, इस पर सिंपली क्लिक कर देना। उसके बाद में बैक करना है, फिर बैक कर देना है। बैक करने के बाद आप इसे ओपन करेंगे, दोबारा आपका प्ले स्टोर है नए सिरे से ओपन हो जाएगा। ठीक है, पहली बार यहाँ पर ओपन होने में थोड़ा सा वक्त लगता है। ठीक है, एक दो सेकंड या फिर पांच सेकंड तक का आपको यहाँ पर समय लग सकता है। उसके बाद में आप यहाँ पर दोबारा कभी भी ओपन करेंगे तो फटाक से ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। अब उसके बाद में कोई भी एप्लीकेशन आप यहाँ पर डाउनलोड करेंगे तो फटाक से यहाँ पर डाउनलोड होने लगेगा। जैसे कि कैन मास्टर है, ठीक है, या फिर वीडियो एडिटर है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर चलिए एक एप्लीकेशन देख लेता हूँ, बी एल सी एंड्रॉयड, ठीक है। तो मैं यहाँ पर देख पा रहे हैं बहुत ही फटाक से यहाँ पर डाउनलोड हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप किसी भी एप्लीकेशन को अपने फोन के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से और इस प्रॉब्लम को आप दूर कर सकते हैं अगर आपका प्ले स्टोर काम नहीं कर रहा है तब। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।